चलो भैया आओ देखो, अगला जो एल्कोहल का मेथड ऑफ प्रिपरेशन है वो है बेटा O M D M, O M D M, ठीक। इसका पूरा नाम है oxy mercuration, oxymercuration demercuration, demercuration, oxymercuration demercuration, ठीक। बात समझना बेटा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। जैसे मैंने एक रिएक्शन लिखा C H three C H double bond C H two, ठीक है, और इसकी रिएक्शन मुझे करानी है एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस, ठीक है। ये लिख दिया मैंने H G, sorry, H G O A C का होल ट्वाइस, और यहाँ पर लिख दिया बेटा एच टू ओ, और इसकी रिएक्शन करानी है एन ए बी एच फोर से। बात समझना, तो इसका आंसर आता है बेटा C H three C H O H and C H three, C H three, देख लो बेटा C H three C H O H C H three, इसका नाम है ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ठीक। यहाँ पे जो ये रिएजेंट लेते हो इसका नाम है मर्क्यूरिक, मर्क्यूरिक एसीटेट। इसे क्या बोलते हो बेटा आप लोग? मर्क्यूरिक एसीटेट, ठीक। भाई यहाँ पे जो एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस है इसे बोलते हो आप लोग मर्क्यूरिक एसीटेट, ठीक है। यहाँ पे देखो बेटा जो एन ए बी एच फोर है इसको आप बोलते हो सोडियम, सोडियम बोरोहाइड्राइड। इसे क्या बोलोगे? सोडियम बोरोहाइड्राइड। ये लिख लेना बेटा। एच जी ओ ए सी का whole twice, H G O A C, ये क्या है अपने पास? मर्क्यूरिक एसीटेट, ठीक। देखो बेटा ये कैसे है, यहाँ पे आप ये बना सकते हो। आपने लिखा एच जी, एच जी लिख दिया, ओ ए सी कितने बार है? दो बार, तो ऐसे लिखा ओ, और बेटा यहाँ पर ए सी जो है अपने पास इसको एसीटेट आयन बोलते हो, तो सी ओ सी एच थ्री लिख सकते हो। यहाँ पर लिख सकते हो ओ सी ओ सी एच थ्री। यहाँ पर देखो ये एसीटेट आयन है, C H three C O O H G, C H three C O O H G. तो देखो यहाँ पे एच जी एक है तो आपने लिखा एच जी, और ओ ए सी कितने हैं बेटा? दो हैं, तो ओ और फिर ये ए सी, मतलब ये पूरा पूरा क्या हो गया अपना एसीटेट आयन। ये सी एच थ्री सी ओ, ये क्या हो गया बेटा? पूरा पूरा अपना हो गया एसीटेट आयन। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है। और पूरे को आप क्या बोलते हो? एच जी ओ ए सी के होल ट्वाइस, पूरे को आप क्या बोलते हो? मर्क्यूरिक एसीटेट। क्या बोलोगे बेटा? Mercuric acetate. और एन ए बी एच फोर को क्या बोलते हो? Sodium borohydride, sodium borohydride. अब बात समझो, आप ये बोल पूछ सकते हो हमसे, सर एल्कोहल कैसे बना? ठीक, हाँ बिल्कुल बेटा मैं बता रहा हूँ। देखो सिंपल से, सिंपल से कुछ पॉइंट्स हैं, वही आपको याद रखने हैं। देखो यहाँ पर जो ओ एम डी एम है, ओ एम डी एम, बेटा इसको ऐसे याद रखना, एम है, एम है यहाँ पर, ठीक, तो एम का मतलब आपको याद रखना है मार्कोनी। क्या याद रखना है? मार्कोनी, ठीक। तो यहाँ पर एक पॉइंट लिख लो, add H two O, add H two O with Markovnikov's rule, add H two O with Markovnikov's rule. यहाँ पर हमें करना क्या है बेटा, वाटर को मार्कोनिकॉफ रूल से ऐड कर देना है। देखो आप खुद देखो, क्या यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ पर ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है। भाई मार्कोनिकॉफ रूल क्या है, नेगेटिव पार्ट उस डबली बॉन्डेड कार्बन को दे दो जिसके पास कम एच हो। लेकिन मैंने बताया था बेटा ये सिर्फ बोर्ड के लिए है, बोर्ड में लिख सकते हो, बीएससी में लिख सकते हो, लेकिन जो आपको नीट वाले क्वेश्चन में लगाना है नेगेटिव पार्ट आप उसको दे दो जो मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन प्रोवाइड कराए। तो बताओ बेटा क्या मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन यहाँ बनेगा? भैया मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन यहाँ बनेगा, तो बेटा वाटर को आपने तोड़ा H plus O H minus, तो यहाँ पे ओ एच दे दिया, यहाँ दे दिया H। तो वाटर को किस फॉर्म, आ, किस फॉर्म में जोड़ देना है बेटा, मार्कोनिकॉफ रूल से आपको जोड़ देना है। देखो यहाँ मैंने दे दिया ओ एच और यहाँ क्या दे दिया H। तो हमेशा जब भी ये रिएजेंट दिखे तो आपको O M D M reaction याद करनी है, और उसमें करना क्या है बेटा, add H two O with Markovnikov's rule. ठीक, अब देखो हमेशा ध्यान देना बेटा, मार्कोनिकॉफ रूल जब भी आप लगाते थे क्या कार्बोकेटाइन बनाते थे? ठीक, यहाँ पर भैया अपने पास पार्शियल कार्बोकेटाइन बनता है, या ऐसे बोल सकते हो बेटा नॉन क्लासिकल कार्बोकेटाइन बनता है। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक, तो यहाँ पर बेटा कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं होगा, तो यहाँ पर ध्यान रखना ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नो रीअरेंजमेंट, नो रीअरेंजमेंट। यहाँ पर हमें बेटा कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं करवानी है। ठीक, तीसरा पॉइंट जो आपको याद रखना है, बताओ बेटा यहाँ पर रीअरेंजमेंट नहीं होगा, मतलब कार्बोकेटाइन कैसा होगा इसमें, पार्शियल, क्या बनेगा, पार्शियल कार्बोकेटाइन, पार्शियल कार्बोकेटाइन। थोड़ा सा याद करो बेटा, क्या ये सब हम पढ़ा चुके हैं आपको, एन सी सी जिसको आप बोलते हो नॉन क्लासिकल कार्बोकेटाइन। तो ध्यान रखना आप वाटर को किससे ऐड करोगे इस रिएक्शन में, एन, सॉरी मार्कोनिकॉफ रूल से। आगे देखो बेटा नो रीअरेंजमेंट, इसमें कोई रीअरेंजमेंट नहीं करवाना है, और इसमें कार्बोकेटाइन कैसा बनेगा भैया, अपने पास पार्शियल कार्बोकेटाइन बनेगा। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक, तो बेटा कॉपी करो, तो देखो बेटा OMDM में आपको क्या लगाना है, मार्कोनिकॉफ रूल, लेकिन बेटा नो रीअरेंजमेंट, इसमें रीअरेंजमेंट नहीं करवाना है। कार्बोकेटायन कैसा बनता है, क्लासिकल या नॉन क्लासिकल? हाँ वेरी गुड, क्या बनेगा, नॉन क्लासिकल कार्बोकेटायन। और वाटर को आपको ऐड कर देना है विथ मार्कोनिकॉफ रूल से, ठीक, इस मेथड से। आओ देखो भैया कुछ क्वेश्चन करते हैं बेटा, इस पर आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा। क्वेश्चन है अपने पास बेटा, ठीक। अब देखो कुछ पुरानी चीज़ें भी मैं दूंगा ताकि आपको याद आ जाए। रिएक्शन एक आपको करानी है अपने पास H plus H two O के साथ रिएक्शन करवानी है, ठीक है, H plus H two O। एक रिएक्शन आपको ये जो भी मैंने पढ़ाया H G O A C, ठीक, मर्क्यूरिक एसीटेट साथ में एच टू ओ, और यहाँ पर है बेटा N A B H four, ये रिएक्शन करवानी है, ठीक। आओ एक और मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन भैया साथ साथ में लिखते रहना बेटा, आपका टाइम बच जाएगा, ठीक। इसकी रिएक्शन आपको करानी है, चलो यहीं पे दे रहा हूँ, ठीक, H G O A C का होल ट्वाइस, और फिर अगला है अपने पास N A B H four, एक ये रिएक्शन करानी है। और बेटा एक मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ यहाँ पर, अगला है अपने पास करानी है H G O A C का होल ट्वाइस, और यहाँ मैं बेटा एच टू ओ के बजाय थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना रहा हूँ डी टू ओ, और नीचे वही प्रेजेंस होगी, आगे प्रेजेंस होगी अपने पास N A B H four की, N A B H four की। आओ देखो ट्राई करो, बड़ा आसान है, चलें सॉल्व करें। देखो बेटा H plus H two O, ठीक, H plus H two O, इसमें तो फिर वही सब पूरी राम कहानी है। यहाँ पे देखो ये बॉन्ड आपने तोड़ा, क्या बना, कार्बोकेटाइन। भैया देखो कार्बोकेटाइन आपने बना लिया यहाँ पर बेटा। अब बताओ रिंग के जस्ट बाद कार्बोकेटाइन, क्या रिंग एक्सपेंशन, वेरी गुड। तो one two three four five six, one को किससे जोड़ोगे भैया, थ्री से, और टू पे लगा दिया पॉजिटिव चार्ज, तो ये हो गया वन, वन को जोड़ दिया बेटा थ्री से, थ्री कहाँ गया, फोर से, फोर किससे जुड़ा है, फाइव से, फाइव किससे जुड़ा है, सिक्स से, सिक्स किससे जुड़ा है, टू से, और टू फिर किससे जुड़ा है, वन से। टू पे क्या लगा दिया, पॉजिटिव चार्ज। अब बात समझना, क्या इससे भी ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बन सकता है? वेरी गुड। क्या करें, इस पॉजिटिव चार्ज को अगर मैं यहाँ भेज दूं बेटा तो क्या बन जाएगा, इससे भी स्टेबल कार्बोकेटाइन बन जाएगा। तो लो भैया अगले स्टेप में क्या करना है बेटा, मैं यहाँ बना रहा हूँ इसको मैंने क्या किया, हाइड्राइड की शिफ्टिंग, यहाँ से हाइड्रोजन उठाया और सॉरी यहाँ से हाइड्रोजन उठाया, इसको दिया और पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ गया। ये बेटा बताओ क्या थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बना? तो यहाँ पर वाटर कैसे टूटेगा, H plus O H minus, तो भैया मैं यहाँ ओ एच माइनस ऐड कर दूँ, काम बन गया अपना। ठीक, देखो बेटा ये इसलिए पुरानी रिएक्शन में बार बार करवाता रहता हूँ तो आपको, ताकि आपको बिल्कुल पूरी तरीके से याद हो जाए सारी रिएक्शंस। यहाँ देखो भैया एच जी ओ ए सी, क्या आप बिल्कुल रिएक्शन देखते ही आपके मन में कौन सी रिएक्शन आ गई बेटा, ओ एम डी एम आई या नहीं, बताओ कौन सी रिएक्शन आ गई, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? क्या वाटर है, यहाँ पर क्या है N A B H four. बताओ बेटा वाटर को हम लोग किस रूल से जोड़ते हैं? हाँ वेरी गुड, क्या मार्कोनिकॉफ रूल से। बताओ बेटा इसमें रीअरेंजमेंट होगा ओ एम डी एम में या नहीं? Yes very good, no rearrangement, इसमें कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा। तो रीअरेंजमेंट नहीं होगा तो यहाँ पे देखो बेटा आपको क्या करना है, मार्कोनिकॉफ रूल से रिएक्शन करानी है। तो यहाँ पे देखो ये, यहाँ देखो भैया ये कार्बन जो है एक और एक दो और तीन बॉन्ड बना चुका है, मतलब यहाँ एक एच होगा। और ये देखो बेटा ये कार्बन दो बॉन्ड बना चुका है, यहाँ पे दो एच होंगे। तो कम एच कहाँ है, यहाँ पर। मार्कोनिकॉफ रूल यही तो कहता है नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास कम एच हो। ठीक, तो भैया यहाँ पे देखो कोई रीअरेंजमेंट नहीं करवाना है। वाटर कैसे टूटेगा बेटा, H plus O H minus में, तो बताओ ओ एच माइनस यहाँ पे दे दें, ये इसका आंसर हो जाएगा। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो यहाँ पे देखो ओ एम डी एम में लास्ट टाइम मैं फिर से समझा रहा हूँ, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में क्या करना है बेटा, आपको वाटर ऐड करना है with Markovnikov rule, but no rearrangement, वहाँ रीअरेंजमेंट नहीं करवाना है। तो देखो बेटा यहाँ पर आपने जोड़ा जिसके पास कम एच है, लेकिन रीअरेंजमेंट आपने नहीं करवाया। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? यहाँ देखो भैया ये रिएक्शन तो कुछ कोई दिक्कत ही नहीं है बेटा। यहाँ पे आपने क्या करा, एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस लिखा है, एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस, बताओ बेटा। और यहाँ N A B H four, भैया ध्यान देना कौन सी रिएक्शन है, यस वेरी गुड, क्या है बेटा, ओ एम डी एम। बेटा रिएजेंट देखकर ही आपको समझ में आना चाहिए। और बताओ ओ एम डी एम में मैं आप, मैंने आपको क्या समझाया कि इसमें वाटर को जोड़ना है मार्कोनिकॉफ्स रूल से, मार्कोनिकॉफ्स रूल से। और बताओ वाटर कैसे टूटेगा, H plus into O H minus, बेटा यहाँ जोड़ दो तो बताओ यहाँ क्या जुड़ेगा, C H three doubly bonded ये है, कम एच किसके पास, यहाँ, तो यहाँ क्या जोड़ दोगे ओ एच, तो ये हो गया सी एच ओ एच, और यहाँ बेटा क्या हो गया अपने पास सी एच थ्री, भाई इसको क्या दे दिया, एच दे दिया। अब देखो बेटा दिक्कत यहाँ आती है, बात समझो, यहाँ पर एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस, भाई ये रिएक्शन है को नो डाउट इसमें बेटा कौ, कौन सी रिएक्शन है, ओ एम डी एम।
ये ओ एम डी एम है। लेकिन बताओ बेटा, क्या इस बार मैंने एच टू ओ की जगह क्या लिया है, डी टू ओ, क्या हैवी वाटर लिया है, डी टू ओ। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? तो भैया डी टू ओ कैसे ब्रेक होगा? तो बेटा डी टू ओ बिल्कुल जैसे एच टू ओ ब्रेक होता है, H plus O H minus, तो डी टू ओ बेटा ब्रेक होगा D plus into O D minus, इस तरीके से टूटेगा, D plus into O D minus. बस सेम बेटा, आओ नेगेटिव पार्ट उसे दे दो जिसके पास कम एच हो, क्योंकि इसमें कोई रीअरेंजमेंट तो करवाना नहीं है, ठीक। तो सी एच और यहाँ क्या दे दिया बेटा, नेगेटिव वाला मतलब ओ डी, और यहाँ सी एच टू को मैंने क्या दे दिया, सी एच टू एच। अब देखो, अब आपके दिमाग में एक सवाल आया होगा कि सर यहाँ तो भैया यहाँ पर क्या देना चाहिए हमें, डी, क्या लिखना चाहिए, डी। लेकिन ध्यान देना बेटा, अगर यहाँ पर होता N A B D four, N A B D four, तब फिर हम लोग क्या लगाते हैं यहाँ पर, डी। लेकिन यहाँ पर क्या है, एन ए बी एच फोर, तो इसीलिए हम यहाँ पर क्या लगाएँगे, एच, मतलब इस सी एच टू के साथ एच लगा दिया तो क्या बना, सी एच थ्री। एक बार लास्ट टाइम फिर से समझा रहा हूँ, देखो, क्योंकि आगे फिर हमें क्वेश्चन करना है। यहाँ पर जो चीज़ प्रेजेंट होती है, यहाँ पर H G O A C के होल ट्वाइस के जस्ट बाद, तो जब वो रिएक्ट करती है तो उसका न्यूक्लियोफाइल हम लोग यूज़ करते हैं, मतलब ओ एच माइनस यहाँ से या ओ डी माइनस यूज़ करेंगे। जो चीज़ बेटा यहाँ पर प्रेजेंट होगा, जैसे N A B H four present है, तो यहाँ से H plus use करेंगे और यहाँ पे देंगे जहाँ पे ज़्यादा H हो, या फिर यहाँ N A B D four है तो ज़्यादा H वाले को क्या दे देंगे, D दे देंगे। अगर बेटा N A B T four है तो यहाँ पर क्या दे देंगे, T दे देंगे। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? अभी मैं और ढेर सारे क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ, क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो आप इन्हें कॉपी करो। आओ बेटा देखो, जो हम लोग कर रहे थे अभी ओ एम डी एम, ठीक है, आओ उस पर कुछ ढेर सारे क्वेश्चन करते हैं, ठीक। C H, C H three, C H three, ठीक। अब वन टू थ्री फोर, ठीक। इसकी रिएक्शन आपको करवानी है पहले स्टेप में, ठीक है, D plus D two O से, ठीक। आगे बेटा इसकी रिएक्शन करानी है पहला H G O A C का whole twice, H G O A C का whole twice D two O, और दूसरे स्टेप में यहाँ करानी है N A B D four, N A B D four, ठीक। आगे देखो यहाँ पे अगला रिएक्शन आपको करानी है H G O A C का होल ट्वाइस, और यहाँ है बेटा डी टू ओ, और इसकी रिएक्शन आपको करानी है N A B H four से, ठीक है। देखो भैया अगला एक और रिएक्शन मैं करवा रहा हूँ बेटा, यहाँ पर आपको रिएक्शन करानी है H G O A C का होल ट्वाइस एच टू ओ, ठीक। और यहाँ पर दूसरी रिएक्शन हमें करानी है नीचे N A B H four, N A B H four. देखो बेटा बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है। C H three C H, एक बार क्वेश्चन चेक कर ले रहा हूँ भैया, आप लोग कॉपी कर लो बेटा। क्वेश्चन है C H three C H C H three double bond C H two, ठीक है। आओ देखो भैया डी टू ओ को कैसे ब्रेक करोगे, D plus into O D minus, ठीक। बताओ बेटा इसमें तो भैया रीअरेंजमेंट हो सकता है। बताओ बेटा यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे देखो भैया इस बॉन्ड को तोड़ो, यहाँ पे क्या बनेगा, कार्बोकेटाइन, लेकिन यहाँ से हाइड्राइड शिफ्ट होकर के यहाँ आ जाएगा। देखो मैं पूरा रिएक्शन करवा दे रहा हूँ बेटा, C H three C C H three और यहाँ पे सिंगल, पहले तो सी एच लिखो, फिर सिंगल बॉन्ड सी एच, यहाँ पे कार्बोकेटाइन बना लिया और ये आ गया अपने पास सी एच टू माइनस। भाई एक को प्लस में तोड़ोगे तो एक को किस में तोड़ोगे, माइनस में। यहाँ पे बनाया बेटा कार्बोकेटाइन टू डिग्री बना, ठीक। लेकिन अगर मैं इस टू डिग्री को यहाँ से एच उठाऊं और यहाँ भेज दूं तो क्या बन जाएगा, थ्री डिग्री। तो यहाँ से हाइड्राइड की शिफ्टिंग करा दो, इस हाइड्रोजन को यहाँ दे दो, तो ये क्या बन जाएगा बेटा, थ्री डिग्री। तो बताओ क्या बना अपने पास, C H three C C H three, ठीक। आगे देखो यहाँ पर है अपने पास सी एच टू हो गया, अब ये हो गया अपने पास सी एच टू माइनस और यहाँ आ गया कार्बोकेटाइन। अब बताओ बेटा इससे ज़्यादा कोई स्टेबल कार्बोकेटाइन बन सकता है? नहीं बन सकता। तो नेगेटिव वाला इसे दे दो, तो इस पॉजिटिव की जगह पे क्या लगा दिया आपने, नेगेटिव ओडी, ठीक। और इस नेगेटिव की जगह क्या लगा दिया, डी, तो लिखा सी एच टू डी। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। आगे देखो बेटा <clears throat> H G O A C का होल ट्वाइस, बताओ रिएक्शन को देखते ही समझ में आ रहा है कौन सी रिएक्शन है, O M D M, O M D M. अब देखो बेटा यहाँ आप मिस्टेक कर सकते हो, यहाँ देखो क्या मैंने N A B D four दिया है और यहाँ क्या दिया है, डी टू ओ। देखो वैसे इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आते, लेकिन बेटा देखो हम चांस नहीं ले सकते ना, आपको पढ़ना तो सब है, ठीक। यहाँ पे देखो एच जी ओ ए सी का whole twice D two O, यहाँ की बात करें N A B D four, तो बताओ बेटा डी टू ओ से क्या हम लोग ऐसे डी टू ओ को तोड़ो, D plus into O D minus, और अभी मैंने बताया कि यहाँ से हम लोग न्यूक्लियोफाइल लेते हैं, मतलब ओ डी माइनस की बात करेंगे, ठीक। और यहाँ पर N A B D four, और यहाँ से क्या लेते हैं बेटा डी प्लस। जैसे यहाँ N A B H four होता तो यहाँ से क्या ले लेते H plus, N A B T four होता तो यहाँ से क्या ले लेते टी प्लस। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? बस मार्कोनिकॉफ रूल लगा दो, इसमें कोई रीअरेंजमेंट करवाना नहीं है। मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है बेटा, नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास कम एच हो। तो यहाँ पे देखो ये तो आपने लिखा C H three C H C H three, देखो C H three C H C H three ये लिखा, फिर क्या लगाया बेटा सिंगल बॉन्ड। अब देखो डबली बॉन्डेड कार्बन है, इसके पास दो एच है, इसके पास एक एच है, तो कम एच किसके पास, इसके पास, वेरी गुड। तो यहाँ पे लिखो सी एच और इसके पास कम एच है तो इसको आपने क्या दे दिया बेटा ओ डी। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। इसको क्या दे दिया ओ डी, इसके पास ज़्यादा एच है तो इसको क्या दे दोगे सी एच टू डी, इसको क्या दे दिया भैया सी एच टू डी, और इसको क्या दे दिया बेटा ओ डी। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। बेटा बैलेंसी वगैरह देख लेना, वैसे सही है सारे, ठीक। और यहाँ देखो एच जी ओ ए सी का whole twice D two O N A B H four, बेटा क्या फिर ओ एम डी एम, मैंने जो बताया तरीका वही सीखो। देखो डी टू ओ को तोड़ो तो डी टू ओ को तोड़ोगे क्या D plus into O D minus में ब्रेक होगा, कैसे टूटेगा D plus into O D minus. बेटा क्या यहाँ N A B H four है, एच फोर है तो यहाँ से क्या मुझे एच प्लस मिल जाएगा, क्या मिलेगा एच प्लस। तो यहाँ जो माइनस वाला है ओ डी वो कहाँ जाएगा जिसके पास कम एच। भाई यही तो मार्कोनिकॉफ रूल है कि नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास कम एच हो। तो यहाँ पे देखो इसका आंसर क्या आएगा C H three C H C H three, ये तो अपनी जगह पे रहेगा बेटा, C H three C H C H three, फिर सिंगल बॉन्ड, आगे क्या लिखा बेटा C H, single bond C H. अब बताओ जिसके पास कम एच है उसको क्या दे दिया O D, yes very good. और जिसके पास ज़्यादा एच है यहाँ पे देखो सी एच टू, ठीक, सी एच टू, इसको क्या दे दिया बेटा हमने एच, तो एच दोगे तो सी एच टू की जगह क्या हो जाएगा बेटा सी एच थ्री। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है भाई, एच है तो इसको यहाँ दे दिया ज़्यादा वाले को, यहाँ ओ डी माइनस किसको दे दिया कम वाले को। आओ इसकी बात करें एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस एच टू, ये तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन है बेटा, ओ एम डी एम है, एच टू ओ से मुझे क्या मिलेगा ओ एच माइनस, ठीक, और यहाँ से क्या मिलेगा, H plus. बस आंसर लिख दो। तो नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास कम H, पॉजिटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा H। तो देखो आंसर क्या बना, C H three C H C H three, ये तो रहेगा ही बेटा, सिंगल बॉन्ड लगा दिया, C H three C H C H three. आगे देखो भैया, यहाँ पर लिखा सी एच, लिख दिया सी एच। अब बताओ बेटा ओ एच किसको दे दें, इस सी एच को, तो यहाँ दे दिया ओ एच। और यहाँ देखो, देखो भाई सी एच को क्या दे दिया बेटा मैंने, ओ एच, और यहाँ सी एच टू था तो इसको एक एच और दे दोगे तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। कोई किसी को एक भी परसेंट डाउट हो तो पूछो भैया। बोलो क्लियर है बेटा, अब आप कर ले जाओगे। एक बार अपने सेटिस्फेक्शन के लिए मैं बोल दे रहा हूँ, यहाँ पर जो होता है ऊपर उसका ये बेटा माइनस वाला पार्ट लेते हैं, जो नीचे होता है इसका प्लस वाला पार्ट लेते हैं। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, तो आप कॉपी करो। देखो भाई बेटा, हम लोगों ने ओ एम डी एम पढ़ा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ठीक। आगे बात करते हैं, अगला है एल्कॉक्सी, एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन, एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, डीमर्क्यूरेशन, एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। बेटा देखना, इस मेथड से अल्कोहल तो नहीं बनता, लेकिन मैं यही कवर करना चाहता हूँ, अगला नहीं पढ़ाना चाहता भैया, ठीक है, कि अलग पढ़ाऊँ इसको ईथर में। वैसे ईथर में एक बार फिर से रिपीट कर दूंगा, बट यहीं पे कवर कर लेते हैं, क्योंकि हमने ओ एम डी एम पढ़ा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, यहीं पे ये भी कवर कर लेते हैं बेटा, एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। देखो इसमें रिएक्शन क्या होती है, सेम बेटा, R C H double bond C H two, और इसकी रिएक्शन वही सेम चीज़, क्या लिखना है मुझे, एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस, आगे क्या कराना है भैया, एच टू ओ। बिल्कुल गलत, अगर मैंने यहाँ एच टू ओ कर दिया तो, तो बेटा वही हो जाएगा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। यहाँ कोई एल्कॉक्सी ग्रुप, जैसे मैंने लिखा C H three O H, ठीक है, या पी एच ओ एच, कुछ भी ले सकता हूँ, और नीचे लिख दिया बेटा N A B H four, क्या लिख दिया, N A B H four. अभी मैंने आपको सिखाया था कि यहाँ जो होता है, जैसे वाटर होता है, तो यहाँ का कौन सा पार्ट लेते हैं, नेगेटिव वाला, और यहाँ का कौन सा पार्ट लेते हैं, पॉजिटिव वाला। तो बताओ बेटा, इसको अगर ब्रेक करना चाहो तो क्या कुछ ऐसे टूटेगा, H plus में और C H three O minus में, ऐसे तो टूटेगा, C H three O minus और H plus, कुछ इस तरीके से टूटेगा। और बेटा N A B H four है तो क्या मुझे यहाँ से H plus मिल जाएगा, ठीक। और वही सेम चीज़ क्या लगानी है मुझे, मार्कोनिकॉफ्स रूल। बताओ मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है, नेगेटिव पार्ट उसे दे दो जिसके पास कम एच हो। तो बेटा O C H three negative part है, इसको दे दो, क्योंकि इसके पास एक एच है और इसके पास दो एच है, तो इसके पास कम है और इसके पास ज़्यादा है। तो क्या बनेगा अपने पास, R सी एच, और इसको नेगेटिव पार्ट दे दोगे तो क्या बनेगा, ओ सी एच थ्री, और बेटा यहाँ पे इसको पॉजिटिव पार्ट एच दे दोगे तो क्या बनेगा, सी एच थ्री। देख लो क्या यहाँ आर ओ आर क्या ईथर बन रहा है बेटा, इस मेथड से क्या बन रहा है, ईथर, बट हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। आओ देखो कुछ और क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन पे, और मुझे पूरी उम्मीद है आप कर सकते हो बेटा। एक ये क्वेश्चन है, ठीक, इसकी रिएक्शन आपको करानी है H G O A C का whole twice, H G O A C का होल ट्वाइस, और बेटा यहाँ पर दिया है अपने पास आर ओ एच क्वेश्चन में, और फिर अगला क्वेश्चन है यहाँ पर N A B H four, यहाँ पर दिया हुआ है N A B H four. अब बताओ यहाँ जो ये ऊपर वाला है, ऊपर वाला आर ओ एच, इससे हमें क्या मिलेगा, कैसे तोड़ोगे, H plus और आर ओ माइनस। ध्यान देना कैसे ब्रेक करना है बेटा, H plus और आर ओ माइनस। तो नेगेटिव पार्ट तो यहाँ से लेना है और पॉजिटिव पार्ट यहाँ से लेना है, तो N A B H four है तो यहाँ से क्या मुझे मिलेगा, H plus. अब बताओ बेटा यहाँ इस कार्बन को देखो और इस कार्बन को देखो, तो यहाँ पर ये देखो बेटा ये कार्बन एक दो तीन बॉन्ड बना चुका है, यहाँ एक एच होगा, और ये कार्बन देखो दो बॉन्ड बना चुका है तो यहाँ दो एच होंगे, तो यहाँ पर एक एच, यहाँ पर दो एच, तो यहाँ कम एच है, इसको क्या दे दोगे बेटा, ओ आर। तो देखो इसका आंसर कुछ ही आएगा, यहाँ पर आपने दे दिया ओ आर, ध्यान देना नेगेटिव पार्ट इसको दे दिया जिसके पास कम एच, और पॉजिटिव पार्ट इसको दे दो, तो सी एच टू के साथ एच जुड़ेगा तो क्या बनेगा, सी एच थ्री, और हमेशा ही पाई बॉन्ड टूट ही जाएगा। ठीक, आओ देखो इस पर मैं एक दो क्वेश्चन और करवाना चाहता हूँ। ठीक है, देखो क्वेश्चन ये है बेटा, क्वेश्चन है P H C H double bond C H two, ठीक, और इसकी रिएक्शन आपको करवानी है पहले स्टेप में H plus और C H three O H, इसकी रिएक्शन करवानी है। ये तो बेटा डायरेक्ट हाइड्रेशन वाला मेथड हुआ, और इसकी रिएक्शन करवानी है आपको H G O A C का whole twice, H G O A C का whole twice C H three O H, और नीचे प्रेजेंस है इसमें यहाँ पर N A B H four की, N A B H four की। और देखो बेटा कर सकते हो, देखो भैया इसमें तो डायरेक्ट हाइड्रेशन है, कैसे टूटेगा बेटा, H plus और C H three O minus, तो नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जो मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन बनाए। अब बताओ यहाँ पर, यहाँ पर तो वन डिग्री कार्बोकेटाइन बनेगा, और यहाँ देखो one and one two degree carbocation बनेगा, लेकिन वो कार्बोकेटाइन पीएच मतलब बेटा फेनिल रिंग के साथ है, मतलब रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, तो स्टेबिलिटी उसकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहाँ आंसर क्या आएगा, पीएच सी एच, और सी एच के साथ आपने क्या जोड़ दिया, ओ सी एच थ्री, और बेटा इस सी एच टू के साथ क्या जोड़ा, एच, तो हो गया सी एच थ्री। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है। यहाँ की बात करें बेटा, क्या यहाँ पर भी एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन है? क्योंकि भाई वाटर होता तो ओ एम डी एम हो जाता, ऑक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, लेकिन बेटा यहाँ क्या है, C H three O H, मतलब एल्कॉक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, तो ये कैसे टूटेगा, एच प्लस और C H three O minus. तो नेगेटिव पार्ट तो यहाँ से लेते हैं और क्या पॉजिटिव पार्ट हम लोग यहाँ से लेंगे, H plus. बोलो इतनी बात समझ में आ रही है। तो नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास कम H, पॉजिटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा H। देखो आंसर क्या बना, पी एच सी एच, और सी एच के साथ क्या जुड़ेगा बेटा, ओ सी एच थ्री, और यहाँ H के साथ H जुड़ गया तो बन गया बेटा सी एच थ्री। कोई डाउट हो तो बताओ। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। तो आप इन्हें कॉपी करो। आओ देखो बेटा अगला जो मेथड है, देखो ऐसे नॉर्मली इस मेथड से आ, कीटोन बनाते हैं हम लोग, ठीक है, लेकिन वहाँ पर एक बार अल्कोहल भी बनता है डबल बॉन्ड के साथ, फिर अल्कोहल बनता है, फिर ओ एच ओ एच बाहर हो जाता है। ये रिएक्शन हम पढ़ा चुके हैं और आप सबको याद भी करवा चुके हैं। इसका नाम है खुसरो रिएक्शन, खुसरो रिएक्शन, ठीक। आओ एक बार फिर से इसे देख लेते हैं बेटा, इस पे कुछ अच्छे क्वेश्चन भी कर लेंगे। देखो इसमें क्या होता है, अपने पास एल्काइन होती है, टर्मिनल एल्काइन, ये हो गई R C triple bond C H, और इसकी रिएक्शन मुझे करानी होती है H G S O four से, या फिर यहाँ नीचे प्रेजेंस कैसे होता है बेटा, H two S O four, ये बहुत कम अमाउंट में होता है, इवन ऐसे लिख सकते हो वन परसेंट, ठीक है, one percent H two S O four. तो H G S O four H two S O four की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, ठीक। आपको याद होगा इसमें <clears throat> सॉरी हाँ <clears throat> बेटा, इसमें क्या करना होता है, मुझे वाटर का एडिशन करवाना होता है। यहाँ पे देखो वाटर का एडिशन करवाना है तो वाटर को आपको ऐड करना है। कैसे ऐड करोगे, विद मार्कोनिकॉफ रूल। अब बताओ बेटा, मैंने तरीका बताया था, बताओ ट्रिपल बॉन्ड में वाटर को ऐड करना है तो कैसे ऐड करोगे, ओ यहाँ पर भाई देखो वाटर को ऐसे तोड़ो, एच टू ओ, बेटा कैसे तोड़ोगे, ओ माइनस और एच टू प्लस, ऐसे तोड़ना मैंने बताया था। वैसे normally H plus O H minus में टूटता है, लेकिन यहाँ बताया था ट्रिपल बॉन्ड के केस में जब क्वेश्चन आपको करना होगा तो इस तरीके से कर लेना। यहाँ इसको क्या दे दिया ओ, और इसको क्या दे दिया बेटा एच टू, तो क्या बनेगा अपने पास आर सी ओ C H three, R C O C H three, क्या यहाँ पर कीटोन बन जाएगा? कोई डाउट हो तो बताओ, बोलो इतनी बात समझ में आ रही है। या फिर आप ऐसे कर सकते हो, ये भी मैंने तरीका बताया था, R C triple bond C H है, इसकी रिएक्शन सेम रिएजेंट से अगर मुझे करानी है तो एक तरीका ये है कि एक पाई बॉन्ड तोड़ो, इसको दे दो बेटा ओ एच, इसको दे दो एच, इस पाई बॉन्ड को तोड़ो, इसको दे दो ओ एच और इसको दे दो एच। अब बताओ यहाँ पर अगर आप देखोगे बेटा सी ओ एच, ओ एच और यहाँ पर सी एच थ्री, इसीलिए मैंने ये रिएक्शन पढ़ाया। क्या आप यहाँ पर, क्या आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक ही कार्बन पर दो ओ एच ग्रुप हैं? ठीक है, तो आप बेटा कुछ लोग बोल सकते हैं अल्कोहल, लेकिन नहीं भैया, एक कार्बन पर दो ओ एच ग्रुप सर्वाइव नहीं कर पाते बेटा, नहीं रह सकते, अनस्टेबल होते हैं, इसलिए यहाँ से क्या निकल जाता है, वाटर। जब यहाँ वाटर निकल जाएगा तो क्या बनेगा, R C O C H three, देखो वही बना है R C O C H three. ठीक, इस रिएक्शन को आप क्या बोलते हो, खुसरो रिएक्शन। ठीक है, आओ देखो इस पर भी कुछ और रिएक्शन मैं करवाना चाहता हूं आपके प्रैक्टिस के लिए। देखो बेटा कुछ क्वेश्चन आप करो, P H C triple bond C H, और इसकी रिएक्शन आपको करवानी है dilute H G S O four और यहाँ पर H two S O four, ये प्रोडक्ट यहाँ पर सेम चीज़ बेटा, वही डाइल्यूट लिखा हो या वन परसेंट लिखा हो, बात सेम है। आओ एक थोड़ा और अच्छा क्वेश्चन करवाते हैं, P H C triple bond C, ठीक, और यहाँ पर बेंजीन रिंग और ओ एच रिएक्शन, और यहाँ ओ एच दे दिया और इसकी रिएक्शन आपको करानी है same dilute H G S O four, ठीक, या फिर ऐसे हो सकता है dilute H two S O four, ठीक, मतलब H G S O four, H two S O four, इनमें से कोई भी हो सकता है। क्या बेटा प्रोडक्ट लिख सकते हो? आसान है। बताओ क्या मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन यहाँ बनेगा? बताओ वाटर का एडिशन कराना, ये बॉन्ड तोड़ो, इसको दिया ओ और इसको दिया एच टू। बेटा इसको इसलिए ज़्यादा इस पर स्ट्रेस नहीं दे रहा हूँ, कई बार मैं पढ़ा चुका हूँ इसको, आपको याद भी करा चुका हूँ, करा चुका हूँ आपको क्लास में। तो P H C O C H three ये इसका आंसर बनेगा। ठीक, अब देखो भैया यहाँ पर कुछ लोग गलती करेंगे। पीएच मतलब भी क्या है बेटा, बेंजीन रिंग, पीएच मतलब भी क्या है, बेंजीन रिंग। इधर भी बराबर बराबर बेटा रेजोनेंस मिल रहा है, इधर भी बराबर बराबर रेजोनेंस मिल रहा है, लेकिन दिमाग लगाओ, क्या मैंने बताया था ऑक्सीजन के पास यहाँ लोन पेयर, बताओ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो बेटा इस लोन पेयर की वजह से कौन सा इफेक्ट, क्या प्लस एम। अब बताओ प्लस एम क्या हमेशा कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं? जब कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं तो यहाँ पर बनने वाला कार्बोकेटाइन क्या होगा बेटा, ज़्यादा स्टेबल होगा। यहाँ पर बनने वाला कार्बोकेटाइन ज़्यादा स्टेबल होगा, तो इसीलिए इसको क्या दे दोगे, नेगेटिव पार्ट ओ, और इसको क्या दे दोगे, पॉजिटिव पार्ट, क्योंकि यहाँ बनने वाला कार्बोकेटाइन ज़्यादा स्टेबल है। तो क्या बना बेटा, P H सी एच टू, आगे क्या है सी ओ, और आगे देखो ये मैंने बेंजीन रिंग और यहाँ पे ओ एच। देख लो भैया, किसी को कोई दिक्कत हो तो बताओ बेटा, समझ में आ रहा है पक्का? ठीक, आगे बढ़े, ओके कॉपी करो। देखो बेटा, अगला जो एल्कोहल बनाने का मेथड है, ठीक है, वो है अपने पास एक, मैंने देखो ओ एम डी एम पढ़ा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, एक पढ़ा एल्कॉक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग एच बी ओ की बात करेंगे। एच बी ओ इसको बोलते हो बेटा hydroboration, hydroboration oxidation, hydroboration oxidation इसकी बात करते हैं। इस रिएक्शन को आप बोलते हो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। देखो बेटा, यहाँ रिएक्शन करानी है आपको R C H double bond C H two से, ठीक, और इसकी रिएक्शन करानी होती है B H three T H F, B H three T H F, और नीचे ऐसे लिखा होता है एच टू ओ टू, या कभी-कभी ऐसे लिखा होता है बेटा ओ एच माइनस, ठीक है, कुछ भी लिखा हो सकता है, B H three T H F H two O two O H minus, ठीक। तो यहाँ पर आपको रिएक्शन करवानी है H B O hydroboration oxidation. बेटा ये ओ एम डी एम का जस्ट अपोजिट होता है, ओ एम डी एम का जस्ट अपोजिट होता है। आप मुझे बताओ, क्या ओ एम डी एम में हम लोग मार्कोनिकॉफ्स रूल लगाते थे, add H two O with Markovnikov rule, और यहाँ पे बेटा जस्ट इसका उल्टा करना है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है add H two O with anti Markovnikov's rule. यहाँ पर वाटर को आपको किस कैसे ऐड करना है बेटा, एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल से। वहां पर भी नो रीअरेंजमेंट, यहां पर भी बेटा नो रीअरेंजमेंट, नो रीअरेंजमेंट, यहां पर भी कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा। कोई डाउट है? ठीक, वाटर को आपको किससे जोड़ना है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल से। अब बेटा ये तो आपको हमारे क्लास के हर एक बच्चे को पता होगा, एंटी मार्कोनिकॉफ, मार्कोनिकॉफ रूल। बताओ कौन सी मैकेनिज्म शो करता है एंटी मार्कोनिकॉफ रूल? हाँ वेरी गुड, क्या बेटा, फ्री रेडिकल, याद है ना, Kolbe electrolysis, free radical, Wurtz reaction, हाँ very good, free radical, Ullmann Free radical, Wurtz Fittig free radical, Fittig free radical, Markovnikov rule क्या फ्री रेडिकल? नहीं, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्या शो करता है बेटा? Electrophilic addition reaction. खैर आओ देखो, हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं। यहाँ पर देखो एच बी ओ की बात करें तो हाइड्रोबोरोनेशन ऑक्सीडेशन में वाटर को आपको किससे जोड़ना है? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल से। बताओ एंटी मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है बेटा? नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा एच हो। तो बताओ वाटर कैसे टूटेगा? वाटर की रिएक्शन करानी है तो वाटर टूटता है H plus into O H minus. बेटा वाटर लिखा नहीं होगा इस केस में, ध्यान रखना। तो नेगेटिव पार्ट इसको दे दो, इसको दे दिया, सॉरी नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा एच हो, तो इसको दे दिया ओ एच और इसको दे दिया एच, क्योंकि इसके पास ज़्यादा एच है, इसको दे दिया मैंने नेगेटिव पार्ट। तो क्या बना बेटा? R C H two C H two O H. आप देख सकते हो क्या इस मेथड से भी आप एल्कोहल बना सकते हो, ठीक। तो ध्यान रखना बेटा, इसमें भी पार्शियल कार्बोकेटाइन बनता है, इसलिए इनमें कोई रीअरेंजमेंट नहीं होता है। वाटर को आप किससे जोड़ोगे? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल से। देखो बेटा, कुछ बोल, कुछ बच्चे बोलते हैं सर इसमें बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है ओ एम डी एम में और एच बी ओ में। देखो एक तरीका मैं बता रहा हूँ, ऐसे याद रखना। क्या ओ एम डी एम में एम आता है? देखो यही तो पढ़ा है आपने, ओ एम डी एम, इसमें एम आता है, तो एम आता है बेटा, तो इसलिए इसमें लगाया करो हमेशा मार्कोनी, ठीक है। और यहाँ देखो एच बी ओ, यहाँ की बात करें, यहाँ कोई एम नहीं है, तो इसमें क्या लगाओगे आप? एंटी मार्कोनी। बोलो इतनी बात समझ रहे हो, ठीक। तो यहाँ पे आप प्रोडक्ट बना लिया आपने प्राइमरी अल्कोहल। चलो भैया कुछ क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा हूँ बेटा इस पर, और मुझे पूरी उम्मीद है आप कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ पे ध्यान देना, जैसे ये क्वेश्चन मैंने दे दिया, ठीक, और इसकी रिएक्शन आपको करानी है पहले बी एच थ्री से, ठीक है। एक मिनट रोकना भैया, बेटा वो कचरे वाला है, अरे वो आ गया था ना यार, वो जो बेटा क्लास के टाइमिंग पे आ जाता है, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो, इसकी रिएक्शन आपको करानी है बेटा बी एच थ्री से, ठीक है, ध्यान देना, B H three T H F, B H three T H F, ध्यान देना बेटा, और दोबारा इसकी रिएक्शन करानी है H two O two O H minus से, ठीक है, H two O two O H minus. बताओ भैया मार्कोनी या एंटी मार्कोनी? बताओ बेटा, बी एच थ्री याद है ना बेटा, ये बी टू एच सिक्स का डाइमर है, बी टू एच सिक्स याद है ना, जिसमें three centre two electron bond मिलते थे, केमिकल बॉन्डिंग में मैंने पढ़ाया है और आगे पी ब्लॉक में भी आप पढ़ोगे, ठीक है। यहाँ पे देखो बी एच थ्री, इसकी बात करें B H three T H F H two O two O H minus, तो यहाँ पे देखो मार्कोनी या एंटी मार्कोनी, हाँ वेरी गुड, क्या लगाना है? एंटी मार्कोनी। तो एंटी मार्कोनी में बेटा नेगेटिव पार्ट, वाटर को ऐसे ऐड करो, H plus into O H minus में ऐसे तोड़ लिया करो और नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा एच हो। तो बेटा ये कार्बन है, कार्बन एक और एक दो बॉन्ड बना चुका है और दो हाइड्रोजन यहाँ और लगा सकते हो। इसको देखो, ये कार्बन बेटा एक दो तीन बॉन्ड बना चुका है, तो यहाँ पर कितने एच होंगे? एक एच, यहाँ एक एच है और यहाँ दो एच है। तो भैया नेगेटिव पार्ट हम किसको दे दें बताओ बेटा? नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा एच हो। तो यहाँ है सी एच टू, तो ये आपने लिखा सी एच टू और इसको दे दिया बेटा ओ एच, क्या दे दिया? नेगेटिव पार्ट ओ एच, और इसको दे दो आप पॉजिटिव पार्ट, तो तो अंडरस्टूड है, यहाँ दो एच छुपे होंगे, पाई बॉन्ड तोड़ दिया। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, कॉपी करो बेटा। आओ भैया एक क्वेश्चन और करो आप लोग इस पे बेटा, एच बी ओ पर लिखो C H three C C H three double bond C H two, ये रिएक्शन है और इसकी रिएक्शन आपको करानी है बेटा B H three B H three T H F, B H three T H F और नीचे अपने पास H two O two O H minus. बताओ क्या प्रोडक्ट आप लिख सकते हो? बताओ मार्कोनी या फिर एंटी मार्कोनी, खुद बताओ बेटा। यस वेरी गुड, क्या लगाना है? Anti Markovnikov. Anti Markovnikov rule से वाटर जोड़ देना है, तो H plus into O H minus. बताओ बेटा एंटी मार्कोनी का रूल क्या कहता है? नेगेटिव पार्ट उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा H हो, तो भाई ये ओ एच माइनस जो है इसको दे दो और इसको दे दो H। तो देखो आंसर क्या आया, क्या ये बना बेटा C H three C C H three और इसको आपने दिया H और सिंगल बॉन्ड हो गया और इसको दे दिया आपने C H two O H. बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? देखो इस मेथड से क्या बन गया? एल्कोहल। तो हम लोगों ने एल्कोहल बनाने में क्या सीखा बेटा? H B O, O M D M, याद है ना सब सारी चीज़ें, और एक डायरेक्ट हाइड्रेशन, उससे भी क्या बनाया? एल्कोहल। देखो बेटा इस मेथड से एल्कोहल नहीं बनाते, लेकिन हम लोग यहीं पर ये रिएक्शन कवर कर लेते हैं, ठीक। जैसे हम लोगों ने एच बी ओ पढ़ा बेटा, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, ऐसे यहीं पर एच बी आर भी पढ़ लेते हैं। एच बी आर, इसका पूरा नाम है hydroboration reduction, hydroboration reduction, okay. इसे क्या बोलते हो आप? Hydroboration reduction. चलो देखो बेटा, ओके, देखो भैया चौक खत्म हो गया था। यहाँ देखो H V R hydroboration reduction, इसकी बात करें बेटा तो हाइड्रोबोरेशन रिडक्शन, इसमें देखो भैया एल्कोहल तो नहीं बनेगा, लेकिन बेटा यहीं पर इसको भी हमें कवर करना है R C H double bond C H two, क्योंकि बिल्कुल सिमिलर रिएक्शन है। यहाँ पर भी क्या लेते हैं हम लोग बेटा, B H three T H F. अच्छा यार इतनी देर से मैं टी एच एफ लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे पूरा भरोसा है आपको याद होगा, इसलिए बेटा मैं बार बार नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि ये सारी चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ। बताओ इसका नाम क्या है? हाँ वेरी गुड वेरी गुड, क्या बेटा? टेट्रा हाइड्रोफ्यूरान, याद है ना? चलो भाई B H three T H F, और बेटा नीचे इसमें प्रेजेंस होगी दूसरे नंबर पे एसिड की, C H three C double O H. बस इसी तरीके से आप पहचान सकते हो बेटा। अगर यहाँ पर एसिड प्रेजेंट है तो आप तुरंत बोलोगे कि ये सर हाइड्रोबोरोनेशन ऑक्सीडेशन नहीं है, ये क्या है? Hydroboration reduction. यहाँ पे देखो हाइड्रोबोरोनेशन ऑक्सीडेशन में क्या नीचे H two O two present होता है बेटा, रिडक्शन में क्या प्रेजेंट होगा? कोई एसिड प्रेजेंट होगा। और आप खुद बता सकते हो यार, रिडक्शन की बात हो रही तो दोनों बॉन्ड तोड़ दो, H और H जोड़ दो, बताओ बेटा क्या बना? R C H two and C H three. क्या इस मेथड से एल्केन का फॉर्मेशन हो रहा है? बोलो इतनी बात समझ रहे हो बेटा? <clears throat> तो जब भी हम लोग हाइड्रोबोरोनेशन ऑक्सीडेशन कराते हैं तब तो बनता है बेटा एल्कोहल, लेकिन जब हाइड्रोबोरोनेशन रिडक्शन कराएंगे तो क्या बनता है अपने पास? एल्केन। आओ देखो एक दो क्वेश्चन इस पे कर लेते हैं आपके कॉन्फिडेंस के लिए। जैसे क्वेश्चन कुछ ऐसा आ गया बेटा, सब लोग ध्यान देना भैया, और क्वेश्चन साथ साथ में लिखते रहो। उसके बाद जब मैं क्वेश्चन लिख दूं आप एक बार खुद से ट्राई करो, अगर नहीं होता है फिर आप सोल्यूशन देखो जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, फिर आप देखो बेटा आप गलती कहाँ कर रहे हो। अगर नहीं कर रहे हो तो वेरी गुड, अगर कर रहे हो तो भैया सुधारो। ठीक, देखो बेटा अब एसिड है यहाँ पर B H three T H F, यहाँ पर एसिड है तो बताओ ऑक्सीडेशन या रिडक्शन? हाँ वेरी गुड रिडक्शन, दोनों बॉन्ड तोड़ दो, H और H। यहाँ पर क्या आंसर आया बेटा? देखो यहाँ पर लिखोगे सी एच थ्री और फिर क्या लिखोगे बेटा सी एच टू, फिर आगे क्या है सी एच थ्री। देखो C H three C H two C H three. बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? कोई डाउट हो किसी को तो बताओ भैया। ठीक, और इस पर क्वेश्चन करने हैं, आओ एक क्वेश्चन और करवा दे रहा हूँ। क्वेश्चन अगला ये है C H three C H double bond C H two, और इसकी रिएक्शन आपको करवानी है बेटा बी एच थ्री और ऊपर तो टी एच एफ है, टी एच एफ, और नीचे दिया हुआ है अपने पास C H three C O O D. बेटा ऐसा करो, यहाँ पे बी एच थ्री की जगह पे बी डी थ्री कर लो, बी डी थ्री, ठीक है, बी डी थ्री और C H three C double O D. बताओ भैया, क्या हर जगह बेटा जहां बी एच थ्री है C H three C double O H होता था, वहां पर क्या बी डी थ्री मैंने यूज़ करा है और C H three C double O D use करा है? तो बताओ ऐसे क्वेश्चन करने के लिए क्या करेंगे, पाई बॉन्ड तोड़ देंगे। अब एच नहीं है तो इसको डी दिया और इसको डी दिया, देखो क्या इससे भी क्या बनेगा, एल्केन। लेकिन बेटा जहां एच होता था वहां क्या लगेगा, D, C H two D. एक बार देख लो, कोई डाउट हो तो बताओ। देख लो C H three C H D, बेटा डी क्यों दिया, क्योंकि बी डी थ्री पे क्या है डी, और यहाँ C H three C double O D में भी क्या है डी। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है तो आप कॉपी करो। चलो भैया अब देखो जितनी रिएक्शन आपने पढ़ी है बेटा, आओ सबको एक साथ कंबाइन करके सब पे क्वेश्चन करते हैं। ठीक, देखो पहला क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ C H three C H double bond C H two, ये रिएक्शन करा दी, और इसकी रिएक्शन आपको करानी है बेटा एच वी आर परऑक्साइड से, ठीक, बनेगा ए। ठीक, अब इसकी रिएक्शन करानी है एम जी ईथर से, एम जी ईथर से बनेगा बेटा बी। ठीक, और फिर बी की रिएक्शन आपको करानी है C H three C double O H से, ठीक है, एसिड से करानी है, बनेगा सी। एक तो ये करना है, ठीक। चलो बेटा एक अगला क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ। अगला अपने पास ये है, इसकी रिएक्शन करानी है V R two H nu से, ठीक, बनेगा ए। फिर दोबारा इसकी रिएक्शन करानी है बेटा एम जी ईथर से, एम जी ईथर से बनेगा बी। फिर इसकी रिएक्शन आपको करानी है फाइनली एच टू ओ से, बनेगा सी। ठीक, आओ एक क्वेश्चन और करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है अपने पास टॉलवीन, और इसकी रिएक्शन हमें करवानी है बेटा C L two H nu, ठीक, ये बना। फिर इसकी रिएक्शन करानी है एम जी ईथर, सेम चीज एम जी ईथर बना बी, ठीक, और फिर इसकी रिएक्शन मुझे करानी है Phenol से, ठीक, Phenol से करानी है, बनेगा सी। बोलो इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक, देखो भैया सबको याद होगा यार, आराम से क्वेश्चन आप कर सकते हो। देखो कितना आसान है। क्या H B R peroxide alkene, बोलो anti Markovnikov, very good, negative part उसको दे दो जिसके पास ज़्यादा एच हो। अब बेटा अब इस तरीके से करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आप काफ़ी चीज़ें सीख चुके हो। ये बना C H two V R, clear, ठीक, C H three C H two C H two V R. आगे देखो इसकी रिएक्शन एम जी से करवानी है तो क्या बनेगा बेटा, C H three C H two सी एच टू और एम जी के साथ वी आर जुड़ गया तो क्या लिखोगे? एम जी वी आर. अब बताओ क्या ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन गया? आर एम जी एक्स कैसे टूटेगा बेटा? आर माइनस में और M G V R plus में ऐसे टूटेगा। अब बताओ यहाँ पे C H three C double O H ये कैसे टूटेगा? एच प्लस और ओ माइनस, ये जो प्लस वाला इस माइनस के साथ जुड़ गया तो प्रोडक्ट बना अपने पास C H three C H two and C H three. देखो बेटा क्या लास्ट प्रोडक्ट अपने पास एल्केन बन रहा है, और ये जो निकलेगा ये तो साइड प्रोडक्ट होगा, चाहो तो मैं बना सकता हूँ साइड प्रोडक्ट, बट उसकी ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पे क्या है, एम जी, एम जी के साथ क्या जुड़ा है बेटा? वी आर, और इसी के साथ क्या जुड़ जाएगा? O C O C H three. But ये साइड प्रोडक्ट है, अपने पास मेन प्रोडक्ट ये है एल्केन। आओ देखो सेम रिएक्शन यहाँ भी करवा सकते हो बेटा। मुझे करवाना है ब्रोमिनेशन। आपको याद होगा ब्रोमीन कैसा होता है? सिलेक्टिव। कैसा होता है? सिलेक्टिव, ये सिलेक्ट करता है, ठीक है। देखो बेटा तो यहाँ पर क्या करेगा? सिलेक्ट करेगा, यहाँ पे आके सिलेक्ट करेगा तो देखो भाई यहाँ पे ब्रोमीन लगा दिया, जिसके पास कम एच है वहाँ पे क्या लगा दिया? ब्रोमीन, यहाँ पे ब्रोमीन लगा दिया। अब इसकी रिएक्शन एम जी ईथर से करवाओ तो बेटा यहाँ पर करा दिया मैंने एम जी वी आर, बोलो ये रिएक्शन करवा दी, एम जी के साथ क्या जुड़ गया? वी आर. देखो क्या ये पूरा आर की तरह काम कर रहा है और एम जी वी आर, क्या फिर बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन गया आर एम जी एक्स. और आप सबको पता है ये कैसे टूटता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, are minus में और M G V R plus में ऐसे टूटेगा। बताओ एच टू ओ कैसे ब्रेक होता है बेटा? H plus into O H minus. बताओ ये जो प्लस वाला है इस माइनस के साथ जाएगा, क्या ये एल्केन बन जाएगा? बोलो भाई यहाँ का, यहाँ पे आकर के हाइड्रोजन छुप जाएगा और एम जी बी आर के साथ क्या जुड़ जाएगा? ओ एच। तो लिख दो शायद आगे एम जी ओ एच और आगे बेटा बी आर. बोलो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। आओ देखो ये रिएक्शन करवाओ, C L two H new chlorination करवाना है बेटा। इधर देखो ये जो अपने पास टॉल्वीन है यहाँ से C L C H two H हटा के क्या लगा दिया? सी एल। फिर इसकी रिएक्शन एम जी से करवानी है, कुछ नहीं यार सिंपल है। इस रिंग में क्या कर दिया बेटा? सी एच टू, फिर आगे क्या? एम जी सी एल, ये बन गया। देखो benzene ring C H two, फिर ये एम जी जुड़ गया तो एम जी सी एल हो गया। बेटा ये कैसे टूटेगा? देखो माइनस में, क्योंकि देखो आर ये पूरा पूरा आर की तरह काम कर रहा है बेटा, ये सी एच टू देखो R M G X, X मतलब कोई भी हेलोजन, ठीक है। यहाँ पे देखो तो आर एम जी एक्स बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, तो R minus M G C L plus, ऐसे टूटेगा। अब देखो यहाँ एल को ये Phenol जो है कैसे टूटेगा? एच प्लस और ओ माइनस, तो यहाँ वाला जो प्लस है वो इस माइनस के साथ जुड़ेगा, क्या बेटा फिर से टॉल्वीन बन जाएगा। देखो आप यहाँ पे सी एच टू है और एक एच ये माइनस के साथ कौन जुड़ेगा? प्लस वाला, तो इस एच, एच टू के साथ एच जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा? सी एच थ्री, और साइड में क्या निकलेगा बेटा? एम जी सी एल के साथ ओ, देखो एम जी सी एल, देखो एम जी सी एल ये प्लस है, प्लस के साथ माइनस वाला जोड़ दो तो ओ और आगे ये बेंजीन रिंग। क्लियर? कोई डाउट हो तो बताओ, आप इन्हें कॉपी करो। आओ बेटा एक क्वेश्चन और आप ट्राई करो, ठीक है। क्वेश्चन है अपने पास C H three C H double bond C H two. भैया कुछ लोग सोच रहे होंगे सर ये पुरानी रिएक्शन हम ये सब पढ़ चुके हैं। बेटा पढ़ चुके हो इसलिए मैं बार-बार दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप, आपका रिवीजन हो जाए और आपको ये सारे रिएक्शन याद हो जाएं, ठीक है। इसलिए भैया मैं ये बार-बार रिएक्शन आपको दे रहा हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और H plus H two, H plus H two. देखो बेटा एन बी एस की रिएक्शन बताओ, क्या एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड, मैंने इसमें बताया था कि देखो डबल बॉन्ड है, उसके जस्ट बाद वाले कार्बन पर क्या लगा दो, we are. बेटा नहीं याद है तो आप मेरे पुराने, पुराने नोट्स देखो भैया, लेक्चर नहीं बोल सकता बेटा क्योंकि वो वीडियो नहीं पढ़े हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो सी एच टू, यहाँ पे क्या लगा दे, V R, C H two C H double bond B R. अब एम जी जोड़ो इसके साथ तो क्या बनेगा, C H two C H double bond C H two, और यहाँ पर एम जी के साथ क्या जुड़ेगा बेटा, we are. अब आप खुद देख सकते हो क्या ये पूरा आर की तरह काम कर रहा है ऊपर वाला, R M G B R Grignard reagent, और मैंने सिखाया है कैसे टूटता है, आर माइनस और M G B R plus. तो बेटा वाटर को कैसे ब्रेक करें, H plus into O H minus, ठीक। बताओ ये जो प्लस वाला है ये माइनस वाले को दे दो तो आंसर क्या बनेगा, C H three C H double bond C H two, ये बनेगा। और ये माइनस वाला इस प्लस वाले को दे दो तो M G V R, M G V R और इसके साथ क्या जुड़ेगा, ओ एच। ओके, कॉपी कर लो बेटा। ओके बेटा, तो फिर आज की कथा यहीं तक। ओके देखो बेटा, फिर कल मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक। भैया पढ़ लेना ईमानदारी से। Thank you so much.